नमस्कार, knitting and crochet tutorial में आपका स्वाधर आज मैं इस वीडियो में आपके लिए ये डिजाइन ले करके आई हूँ इसे मैंने हाप स्वेटर पे बनाया हैं इस डिजाइन को हाप स्वेटर पे बनाते हुए आपको बता रही हैं ये मैंने हाप स्वेटर का बॉर्डर बनाया है बॉर्डर में मैंने 100 फंदे डाले हैं और बॉर्डर के उपर बढ़ा करके 122 फंदा कर दिये हैं ये 12 फंदे का डिजाइन है इसमें मैंने 122 फंदे डाले हैं 60 फंदे इधर हैं और 60 फंदे इधर बीच में 2 फंदे हैं। जब इस डिजाइन को हाफ स्वेटर में डालेंगे तो इस बात का ध्यान रखे हैं कि मिडिल में 2 फंदे उल्टे होने चाहिए। ये 12 फंदे का डिजाइन है, 6 फंदा सीधा और 6 फंदा उल्टा बुनेंगे, ये देखिए मैंने यहाँ ये दो फंदे, ये दो फंदा जो उल्टा है इसे मैंने यहाँ मार्क करके रखा है, आप इस तरह से मार्क कर लगा लेंगी, डिजाइन को सेट करने में आसानी होगी, एक फंदा उतार लेंगे और 5 फंदा उल्टा बुनने के बाद, ये 6 फंदा हो गया, फिर धागा पीछे कर लेंगे, और 6 फंदा सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, और ये 6 फंदा सीधा, फिर धागा आगे, 6 फंदा उल्टा, फिर ये 6 फंदा सीधा, इस तरह से, ये मिडिल तक इसी तरह 6 फंदा, उल्टा और 6 फंदा सीधा करते हुए, यहां बीच तक लेकर के आएंगे, ये देखिए, इस तरह से, 6 फंदा उल्टा और 6 फंदा सीधा करते हुए, ये 20 तक आगे, ये 2 फंदा, ये मिडिल का 2 फंदा है, इसे उल्टा बुन उल्टा था छेफंदा सीधा लेकिन बीच में दो फंदा ही औल्टा बुनेंगे उसके बाद फिर छेफंदा सीधा धू हुआ है हुआ है कि दाग़ा आगे रिफंदा उल्टा करा कि इसी तरह यह पूरी सलाई बना लेंगे रॉंग साइट से सभी सलाईयों में उल्टा ही बुनेंगे कि दूसरी स्लाई है यह रॉंग साइट है हमारा इधर यह पूरी स्लाई नहीं पूनेंगे तीसरी स्लाई है फिर पहला फंदा उतार लेंगे और ये जो छे फंदा किनारे में है इस छे फंदें को ये देखे तीन और तीन ये छे फंदा उल्टा हो गया एक दो तीन चार और ये पांच फंदा सीधा हो जाएगा ये जो छटा फंदा है इसे अब उल्टा बुनेंगे एक दो ये छटा फंदा जो था इसे उल्टा बुनेंगे इस तरह से ये साथ फंदा हो जाएगा एक दो तीन चार पांच छे और ये साथ फंदा फिर पांच फंदा सीधा चार और ये पांच फंदा सीधा ये फंदा फिर उल्टा हो जाएगा इस तरह तीसरी स्लाइम में साथ फंदा उल्टा और पांच फंदा सीधा बुनेंगे अब बीच में पिसली स्लाइ में दो फंदा उल्टा बनाये थे अब यहाँ पे चार फंदा उल्टा हो जाएगा एक दो तीन और यह चोथा फंदा यह जो सीधा है इसे उल्टा बूल लेंगे फिर इसके बाद एक, दो, तीन, चार, और ये पांच फंदा सीधा, इसके बाद देखिए, फिर साथ फंदा उल्टा, तीन, चार, पांच, छे, और ये देखिए, ये जो सीधा फंदा है, ये साथ मां फंदा हो जाएगा, उसके बाद फिर ये पांच फंदा बचेगा, एक दो तीन चार और यह पांच फंदा कि यह एक फंदा यह सीधा फंदा का एक फंदा इस दो इ BOE उल्टा होता चला जाएगा इश मज़से यह देखे इस अब ज़िताैक स्क्राइब है फिर इधर भी के आके फंदा यह इस इधा जो है एक एक फंदा उल्टा होता चला जाएगा बढ़ता जाएगा इस तरह से तीसरी स्लाइब में साथ फंदा उल्टा बीच में चार फंदा हो जाएगा और उसके बार फिर साथ फंदा उल्टा और पांच सीधा फंदा चार और यह पांच फंदा सीधा फिर से यहां देखिए एक दो तीन चार पांच छे और यह देखिए यह सात मा इस तरह यह पुरी स्लाई बना लेंगे रॉंग साइट से पूरा उल्टा बुनेंगे पांच मी स्लाई में तीन फंदा उल्टा बुनने के बाद दागा पीछे कर लेंगे ये एक, दो और ये तीन, के बाद जो ये चौथा सीधा फंदा है, इसे सबसे पहले इस तरह से खीचेंगे, और इसे सबसे पहले बुनेंगे, उसके बाद फिर इन तीनों फंदा को सीधा बुन लेंगे, इस तरह से, उसके बाद इस चौथे फंदे को भी गिरा देंगे, ये ं देखिए एक में दो तीन चार पांच चे औरी साथ पंद सीधा और फिर अगे कर लेंगे यह आख्री का यह सीधा पंदा इसे फिर उल्टा बुनेंगे हर सलाई में यह एक फंदा उल्टा इस तरफ से यह देखिए इस तरह यह एक फंदा उल्टा यह बरता चला जाएगा अब एक दो तीन चार और यह पांच फंदा उल्टा बुनेंगे फिर धागा पीछे कर लेंगे यहाli देखिए यह तीन फंदा उल्टा है और यह चौथा फंदा जो सीधा है इसे सबसे पहले बुनेंगे इस तरह से कीचेंगे उसके बाद इस चौथे फंदे को इस तरह पहले सीधा बुन लेंगे फिर इन तिनों फंदा को एक एक कर सीधा बुनेंगे दो और ये तीन उसके बाद फिर तीन फंदा सीधा इस तरह ये अब साथ फंदा हो गया देखिए एक दो तीन चार पांच है और ये साथ फंदा फिर धागा आगे करेंगे पांच उल्टा फंदा चार और ये पांच उल्टा फंदा फिर ये देखिए यहाँ ये उसी तर ये तीन उल्टा फंदा है और ये चौथा सिधा फंदा इसे इस तरह से खिचेंगे पहले सिधा बुनेंगे उसके बाद एक एकर इन तीनों फंदा को सिधा बुनेंगे फिर तीन फंदा सीधा, इस तरह ये साथ फंदा सीधा हो गया, ये आखरी का फंदा सीधा जो है इसे उल्टा बुनेंगे, फिर इहां पर पांस फंदा उल्टा बुनेंगे, इसी तरह ये डिजाइन को ये बीच तक हम ले करके आएंगे, ये देखिए, ये बीच में आने के बाद, ये एक फंदा जो सीधा है, इसे उल्टा बुनेंगे, अब यहां पर दो, तीन, चार, पांच, और ये छे फंदा उल्टा हो जाएगा, इस तरह से पहले दो फंदा, पहली स्लाई में, तीसरी स्लाई में चार फंदा, फिर ये पांच मिस लाई है, इसमें, ये देखिए, छे फंदा, उल्टा होने के बाद, एक, दो, तीन, ये तीन फंदा सीधा बुनेंगे, ये चौथा फंदा है, इसे इस तरह से खीश करके, उतार देंगे, और उसके बाद, ये तीन फंदा, एक, दो, तीन फंदा, सीधा पहले बुन लेंगे, उसके बाद इस चौर्थे फंदे को इस तरह से उठा लेंगे च्छाला लेंगे और एक सीधा फंदा जोड़ी सलाइब यहां भी देखिए साक फंदा हो गया एक दो तीन चार पांच छे और यह साथ फंदा हो गया अब फिर देखिए पांच फंदा उल्टा बुनेंगे ये देखिए ये एक सिधा फंदा है इसे उल्टा बुनेंगे इस तरह से पांस फंदा हो जाएगा उल्टा उसके बाद तीन फंदा सिधा तीन, ये तीन फंदा सीधा हो गया, ये चौथा फंदा इसे खीच करके उतार देंगे, उसके बाद ये तीन उल्टा फंदा है, इसे सीधा बुनेंगे फिर धागा आगे कर लेंगे, पांच उल्टा फंदा चार और ये पांच मा, ये जो सीधा फंदा है, इसे उल्टा बुन लेंगे इस तरह से ये पूरी स्लाई बना लेंगे, रॉंग साइट से पूरा उल्टा ही बुनेंगे साथ मी स्लाई में, अब तीन फंदा उल्टा हो जाएगा, उसके बाद धागा पीछे करेंगे और ये एक, दो, तीन, चार, पांच, और ये छे फंदा सीधा, ये साथ मा, पंदा जो सीधा है, इसे उल्टा बुनेंगे ये छे फंदा उल्टा हो गया, फिर छे फंदा सीधा इसी तरह छे फंदा सीधा और छे फंदा उल्टा करते हुए बीच तक इसे बुनेंगे अब ये बीच का फंदा ये छे फंदा था और आठ फंदा उल्टा हो जाएगा तीन, चार, पांच, छे, साथ और ये आठ फंदा उसके बाद फिर छे फंदा सीधा फिर छे फंदा उल्टा इसी तरह ये सातमी स्लाइप पुड़ा कर लेंगे ये तीन फंदा उल्टा धागा पीछे एक दो, तीन, चार और ये पांच फंदा सीधा फिर ये आखरी का फंदा उल्टा हो जाएगा एक, दो, तीन, चार, पांच, और ये सात उल्टा फंदा फिर पांच फंदा सीधा फिर साथ उल्टा फंदा यह देखिए यह जो दो फंदा सीधा है बीच में यह नो मिस लाई में ही बनाएंगे साथ फंदा उल्टा और पांच फंदा सीधा बुनने के बाद ये बीच का फंदा है देखिए ये साथ उल्टा और पांच सीधा फंदा बुनने के बाद ये बीच में आठ फंदा था पिसली स्लाई में इसमें उल्टा बुनेंगे, चार फंदा, उसके बाद ये दो फंदा सीधा हो जाएगा, फिर धागा आगे कर लेंगे, और चार फंदा उल्टा, फिर एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, सीधा फंदा, और फिर साथ उल्टा फंदा, इसी तरह ये पूरी स्लाई बना लेंगे, इसे पहले बनेंगे, इसके बाद ये तीन फंदा सीधा बनेंगे, फिर से तीन फंदा सीधा, इस तरह से ये साथ फंदा हो गया, देखिए, तीन, चार, पाँच, और ये साथ फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार और ये पांच फंदा उल्टा दागा पीछे कर लेंगे यहां फिर देखिए ये तीन उल्टा फंदा है उसके बाद ये चौथा सीधा फंदा है इसे पहले बुलेंगे फिर तीन सीधा फंदा फिर धागा आगे कर लेंगे और ये पांच फंदा उल्टा यहां फिर इसी चीज़ को रिपीट करेंगे ये चौथा फंदा को पहले बुनेंगे उसके बाद फिर ये तीन फंदा बुनेंगे जैसे ये पांच मीं स्लाई में बुने थे उसी तरह एकार प्राइमीर्सलाइब भी बुनेंगे का 20 में आने के बाद देखिए हैं यह भी हम पांच ओल्टा हो जाएगा कि के इसे इसी तरह दो सिदा बुनेंगे पांच उल्टा धागा पीछे तीन सीधा बुनने के बाद ये जो फंदा है इसे चौथा सीधा फंदा इसे गिरा देंगे खीच करके उसके बाद तीन उल्टा फिर ये देखिए एक दू तीन चार पांच छे साथ फंदा सीधा हो गया फिर पांच उल्टा फंदा और ये पांच फंदा उल्टा फिर तीन फंदा सीधा बुनेंगे ये चोथा फंदा इसे खीच करके उतार देंगे और फिर तीन सीधा फंदा ये उल्टा फंदा जो है ये सीधा हो जाएगा फिर इसे सीधा बुन लेंगे ये फिर साथ फंदा हो गया फिर पांच उल्टा इस तरह से ये पूरी स्लाई बना लेंगे तेरा मीच लाई में ये छे फंदा सीधा बुनेंगे उसके बाद इस फंदे को उसी तरह से धागा आगे करेंगे और फिर छे फंदा उल्टा फिर छे फंदा सीधा ये देखिए यहां फिर ये किनारे का फंदा उल्टा हो जाएगा हर स्लाई में एक-एक सीधा फंदा उल्टा हो जाएगा ये 6 फंदा उल्टा 6 फंदा सीधा और 6 फंदा उल्टा करते हुए बीच तक बुनेंगे यह वीच में देखिए फिर 6 फंदा उल्टा हो जाएगा और ये 2 फंदा सीधा हो जाएगा फिर छेफंदा उल्टा फिर छेफंदा सीधा इसी तरह पूरी स्लाइब बुनेंगे फंद्रमी स्लाइब में किनारे का ये पांच फंदा पहले सीधा बुनेंगे उसके बाद धागा आगे कर लेंगे फिर ये देखिए किनारे का फंदा और ये छे उल्टा फंदा मिला करके साथ फंदा हो जाएगा छे और ये साथ फंदा उल्टा फिर पांच फंदा सीधा इसाथ फंदा उल्टा पांच फंदा सीधा ये देखिए साथ फंदा उल्टा और पांच फंदा सीधा करते हुए ये पूरी स्लाइब उनेंगे बीच में आ करके यहां पर ये फिर एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ फंदा उल्टा हो जाएगा और ये दो सीधा फंदा उसी तरह सीधा बुनेंगे अब फिर साथ फंदा उल्टा और पांच फंदा सीधा इसी तरह ये पूरी स्लाइब ना लेंगे नेक्ट स्लाइम है फिर दागा आगे करेंगे उसके बाद और ये पांच फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे फिर ये देखिए उसी तरह से ये चोथे फंदे को पहले बुनेंगे उसके बाद इन तीनों फंदा को एक एक करके सीधा बुन लेंगे फिर तीन फंदा सीधा धागा आगे पांच फंदा उल्टा यहां भी इसी तरह ये चोथा फंदा पहले बुनेंगे बाद में ये तीन सीधा फंदा फिर इस फंदा को गिरा देंगे उसके बाद तीन सीधा फंदा फिर पांच उल्टा इस तरह से यहां बीच तक इसी तरह बुनते हुए आएंगे यहां देखिए बीच में आने के बाद यहां भी तीन चार और यह पांच उल्टा फंदा बुनेंगे धागा पीछे करेंगे उसके बाद फिर यहां यह देखिए बीच में यह जो दूसरा दो फंदा है सीधा इसे पहले सीधा बुनेंगे उसके बाद इन तीन उल्टा फंदा को सीधा बुनेंगे फिर यह दूसरा फंदा है इसे इस तरह से खीच कर उतार देंगे और तीन सीधा फंदा बुनेंगे फिर यह इस फंदे को भी उठा कर बूल लेंगे इस तरह देखिए अब बीच में एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ फंदा हो गया फिर धागा आगे कर लेंगे पांच उल्टा फंदा तीन चार और यह पांच उल्टा फंदा फिर तीन सीधा फंदा इस चौता फंदा को फिर जैसे पिछली स्लाईयों में किये थे उसी तरह चौता फंदा को इस तरह से खीच कर उतार देंगे और तीन उल्टा फंदा को सीधा बुन लेंगे फिर ये गिरे हुए फंदा को इस तरह से उठा लेंगे और एक सीधा फंदा है इस तरह ये देखी ये फिर साथ फंदा हो गया फिर पांच उल्टा इसी तरह इस पुरी स्लाई को कम्प्लीट करेंगे उनीशमी स्लाई है इसमें ये तीन फंदा सीधा बुनेंगे धागा आगे कर लेंगे फिर एक, दो, तीन, चार, पांच और ये छे फंदा उल्टा फिर छे फंदा सीधा छे फंदा उल्टा बीच में ये छे फंदा उल्टा हो जाएगा ये छे फंदा उल्टा हो जाएगा और ये तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ आठ फंदा को उसी तरह सीधा बुनेंगे ये आठ फंदा सीधा हो जाएगा, उसके बाद फिर छे फंदा उल्टा और छे फंदा सीधा करते हुए पुरी स्लाई बुन लेंगे एक किस्मी स्लाई है, एक किस्मी स्लाई में ये दो फंदा सीधा हो जाएगा उसके बाद एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और साथ फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और ये पांच फंदा सीधा, फिर साथ फंदा उल्टा और पांच फंदा सीधा इसी तरह ये पुड़ी स्लाई बनाएंगे, पांच सीधा और साथ उल्टा बुनने के बाद, ये बीच का आठ फंदा वैसे ही सीधा बुन लेंगे उसके बाद, फिर साथ फंदा उल्टा साथ फंदा उल्टा और पांच फंदा सीधा ये देखिए दो फंदा सीधा, ये उपर में ये आठ फंदा सीधा है, ये आठ फंदा उसी तरह सीधा बुन लेंगे उसके बाद, पांच फंदा ये साथ फंदा उल्टा और पांच फंदा सीधा, फिर साथ फंदा उल्टा और पांच फंदा सीधा इस तरह से पुरी स्लाई बना लेंगे नेक्स्ट स्लाई में ये एक फंदा उतार लेंगे, उसके बाद एक, दो, ती, चार और ये पांच फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, उसके बाद फिर उसी तरह से, उसी परक्रिया को रिपीट करना है, इस फंदा को पहले बुनेंगे, फिर तीन सीधा फंदा, एक, दो, और ये तीन सीधा फंदा, उसके बाद फिर ये, एक, दो, और तीन, इस तरह से ये साथ फंदा हो गया, फिर धागा आगे, पांच उल्टा, पांच, धागा पीछे करेंगे, इसी को रिपीट करेंगे, फिर धागा आगे, पांच उल्टा, इसी तरह, इस लाई को भी बनाएंगे, बीच में आने के बाद देखिए, फिर उसी तरह, ये तीन, दूप, पांच फंदा उल्टा बुनने के बाद, ये जो तीन फंदा उल्टा है, वो सीधा हो जाएगा, पहले ये चौथा फंदा को सीधा बुनेंगे, फिर तीन फंदा सीधा, इसके बाद सभी फंदों को सीधा बुनेंगे, ये लास्ट वाला फंदा, फिर इसे इस तरह से खीज कर उताग लेंगे, और इसके बाद वाले फंदे को, एक, दो, और ये तीन, तीन फंदा सीधा बुनेंगे, जो उल्टा फंदा था, उसके बाद इसे फिर से, अब ये फंदा बढ़ करके हो जाएगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, एक, ग्यारा, बारा, तेरह, चौदा, इस तरह ये फोर्टीन स्टीच हो जाएगे, फिर पाँच उल्टा, तीन सीधा, इस फंदा को फिर उसी तरह से, गिरा देंगे, और ये तीन फंदा सीधा, उसके बाद इसे उठा करके, सीधा मुन लेंगे, फिर पाँच फंदा उल्टा, इस तरह से, ये पुरा डिजाइन, ये पुरी स्लाइ बना लेंगे, पचीसमी स्लाइ है, पचीसमी स्लाइ फिर हम पहली स्लाइ की तरह ही, 6 फंदा पहले उल्टा बुनेंगे, और ये 6, ये 6 फंदा उल्टा हो गया, फिर 6 फंदा सीधा, चार पांच और ये छे फंदर सीधा फिर तीन चार पांच और ये छे इस तरह से पहली स्लाई की तरह ये पूरी स्लाई बुनेंगे यह देखेए छे फंदर उल्टा छे फंदर सीधा फिर छे बंदर उल्टा यह अब यह बीच का पूर्शन है जैसे यहां सुरू किये थे पहली स्लाई में छे फंदर यह सीधा उसके बाद दो उल्टा उसी तरह अब यहाँ पर पहले 6 फंदा, यह 6 फंदा सीधा हो जाएगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह 6 फंदा सीधा हो गया, धाग आगे करेंगे, यह बीच का फंदा है, यह दोनों फंदा उल्टा हो जाएगा, फिर से 6 फंदा सीधा, इसके बाद फिर 6 फंदा उल्टा, इसी तरह यह पूरी स्लाई बनाएंगे, यह देखिए, यह डिजाइन बन करके तयार है, पहली स्लाई की तरह ही 25 स्लाई को भी बनाए है, इसी तरह इस डिजाइन को रिपीट करेंगे, उम्मीद करते हैं कि यह डिजाइन आप लोगों को जरूर पसंद आएगा, वीडियो कैसा लगा, कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं, यदि यह वीडियो पसंद आए, तो इसे लाइक करें, सेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद,